हलो फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में आपको यह बताने जारों की कैसे आप अपने Vivo X90 Pro Android Mobile Phone में आप जो है Ambient Light Effect Setting को अपना Use कैसे कर सकते है ठीक है और यह Ambient Light Effect Setting काम कैसे करती है आज के इस वीडियो में आपको डीटियल में जानकारी देने वालों तो चलिए आप यह वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं सबसे पहले तो आपको अपने वाइल फोन में Setting Page आपको Open करना है Setting Page को Open कर लीजिए अपने वाइल फोन में Setting Page में आपको नीचे यह Option मिलेगा Dynamic Effect का इसे आपको Select करना है इसके अगले पेज में आपको यह Option मिलेगा Ambient Light Effect का इसे Option को Select करना है अब यह पेज आपको Open होगा ना इस पेज में आपको On Screen Display का यह Option मिलेगा इसके सामने बटन को On करना है तो आपको नीचे की साइड यह आपको Option शो हो जाएंगे इस Option को Select करना है अब यह पेज आपको Open होगा इसमें आपको नीचे की साइड काफी सारी Light यह दे रखे हैं आप इसे Slide करके देख लिजिए इस तरी की से ठीक है तो आपको यहाँ पर कोई भी एक Light आपको Select करनी है इसके बाद आपको नीचे की साइड यह अपलाई का बटन दबाना है तो यहाँ पर अब यह Setting कैसे काम करेगी देखिए दोस्तों आपके Mobile Phone पे कभी भी Incoming Call आएगा तो जैसे आपका Incoming Call आएगा आपके Phone की Screen के उपर तो आपके Mobile Phone की Screen पर इस तरीके से Light Show होगी इस तरीके से Light Show होगी जो आपने Select करी होगी ठीक है Incoming Call आएगा ता अब आपको Back Page पे जाना है अब आपको इसी तरीके से नीचे यह Notification के सामने ले बटन को On करना है और यहाँ पर आपको नीचे की साइड यह सबसे नीचे आप आप चाहे तो वही सेम लाइट आप Select कर सकते या फिर आप चाहे तो दूसरी कोई दूसरी Apply यहाँ पर Select कर सकते है तो यह पर दोस्तों आपको जो भी लाइट आप Select करेंगे तो आपको नीचे यह बटन आपको जरूर दबाने अपलाईगा ठीक है तो अभी इस सेटिंग कैसे काम करेगी जब भी आपके मुवाईल फोन पे कभी भी नोटिफिकेशन आएगा तो आपके बाइल फोन पे नोटिफिकेशन आने पे यह वाले लाइड आपकी दिखाई देगी ठीक है मुवा प्रेल्पोन पे